तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास की उर्दू का चैप्टर नंबर 38 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है tazhik e rozgar। जी हाँ, और ये जो चैप्टर है ये qasidah है। qasidah किसे कहते हैं? सबसे पहला जो डाउट है आप लोगों के माइंड में यही आया होगा कि आखिर qasidah है क्या चीज़। हम लोग तो गज़ल जानते हैं, अफसाना जानते हैं, नज़्म जानते हैं, दास्तान जानते हैं, लेकिन ये qasidah किसे कहते हैं? तो सबसे पहले आप लोग qasidah को समझिए, ठीक है। देखिए, qasidah जो है ना उर्दू शायरी की ही एक सिन्फ है, यानी कि कैटेगरी है। तो बादशाह हो या फिर कोई राजा हो या फिर प्रधानमंत्री हो या फिर चीफ मिनिस्टर हो या फिर कोई भी अमीर आदमी हो, किसी भी अमीर आदमी की तारीफ़ शेर और शायरी के अंदाज़ में लिख कर कर देना क्या कहलाता है? qasidah कहलाता है। मतलब उस लिखे हुए को कहते हैं qasidah, याद रखना है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि qasidah किसे कहते हैं। पहले qasidah कहा जाता था ताकि मतलब जि, जितने भी लोग qasidah कहते थे, जितने भी शायर qasidah पढ़ा करते थे, वो इसलिए पढ़ते थे ताकि उनको इनाम मिल सके। पहले के ज़माने में राजा महाराजा हुआ करते थे, तो दरबारी में जाकर शायर जो थे वो बादशाह की तारीफ़ में qasidah पढ़ते थे, तो बादशाह जो है ना खुश होकर इनाम में कुछ भी दे दिया करते थे, अशरफ़ी वगैरह जो भी है, मतलब इनाम दे दिया करते थे। तो इनाम की लालच में पहले के शायर जो है ना qasidah पढ़ा करते थे, बादशाह की तारीफ़ करते थे शायरी के अंदाज़ में। लेकिन अभी मतलब नॉर्मली अगर हम ये कह सकते हैं कि अमीर आदमी या फिर बादशाह वक्त या फिर हुक्मरान वक्त की तारीफ़ शायरी के अंदाज़ में लिख कर कर दिया जाता है, तो उस लिखे हुए को क्या कहते हैं? qasidah कहते हैं, ठीक है। तो ये भी चैप्टर क्या है? qasidah है। और सिर्फ तारीफ़ करने को नहीं, बुराई करने को भी, मतलब किसी भी इंसान के ऊपर तारीफ़ करते हुए फिर बुराई करते हुए आप बोल सकते हैं, शायरी के अंदाज़ में लिख देना ही क्या कहलाता है? qasidah कहा जाता है। तो ये जो चैप्टर है qasidah, ये क्या है? एक qasidah है जिसका टाइटल है tazhik e rozgar। तो इस कसीदे में तारीफ़ करने के बजाय बुराई की गई है, यानी कि आप बोल सकते हैं मजाक उड़ाया गया है। किसका मजाक उड़ाया गया है? तो मुग़ल वंश, मुग़ल सल्तनत का मजाक उड़ाया गया है इस कसीदे में, इस चैप्टर में। कैसे कैसे क्या है वो मैं आप लोगों को बताऊंगी, किस तरह मजाक उड़ाया गया है हर एक चीज़। लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर के जो राइटर हैं इनके बारे में हर एक डिटेल्स चलिए समझ लेते हैं। इस कसीदे यानी कि tazhik e rozgar नाम के इस चैप्टर के जो राइटर हैं, मुसन्निफ़, वो है mirza_mohammad Rafi Sauda। आप इनको शायर कहेंगे क्योंकि qasidah जो है शायरी की ही एक सिन्फ है, यानी कि कैटेगरी है, तो qasidah लिखने वाले शायर कहलाते हैं, ठीक है। तो ये जो qasidah है tazhik e rozgar, इसके शायर कौन है? वो है mirza_mohammad Rafi Sauda, याद रखिएगा। ये भी उर्दू के बहुत बड़े जाने माने शायर हैं और इन्होंने सिर्फ ये तो भले ही कसीदे के फील्ड में बहुत, देखिए mirza_mohammad Rafi Sauda को ना कसीदे का बादशाह कहा जाता है क्योंकि ये कसीदे के फील्ड में बहुत ही ज़्यादा मशहूर व मकबूल हुए। लेकिन ऐसा नहीं है सिर्फ qasidah ये नहीं लिखे थे, ये गज़ल भी लिखा करते थे, रुबाइयात, मसनवियात वगैरह लिखते थे। तो उस आ, मतलब गज़ल के भी फील्ड में ये मशहूर हुए, लेकिन उतना ज़्यादा नहीं हुए जितना ये qasidah के फील्ड में मशहूर हुए थे, ठीक है ना। तो आप कह सकते हैं कि उर्दू शायरी में mirza_mohammad_rafi_sauda को भी बहुत ज़्यादा मकबूलियत हासिल है। ठीक है, mirza_mohammad_rafi_sauda के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है वो हर एक डिटेल्स बोर्ड पर लिख दी हूँ। और अगर आप लोग सिर्फ शायर यानी कि mirza_mohammad_rafi_sauda के बारे में पढ़ लेते हैं ना, जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है वो हर एक डिटेल्स को समझ लेते हैं और याद कर लेते हैं, तो फिर टेंशन फ्री हो जाइए, आप लोगों का इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अगर ये tazhik e rozgar qasida को नहीं पढ़ते हैं, चैप्टर को छोड़ देते हैं, सिर्फ इस चैप्टर के राइटर यानी कि मुसन्निफ़ के बारे में आप लोग पढ़ लेते हैं, जितना भी डिटेल्स दिया गया है उन सभी डिटेल्स को पढ़ लेते हैं, तो फिर मैं विश्वास के साथ कह सकती हूँ कि इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, क्योंकि जो भी क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछा जाता है सिर्फ और सिर्फ राइटर यानी कि मुसन्निफ़ से पूछा जाता है आप लोगों के एग्जाम में। ऐसा आज तक नहीं हुआ है कि qasidah से क्वेश्चन पूछा हो, हमेशा राइटर यानी कि mirza_mohammad_rafi_sauda से पूछा जाता है क्वेश्चन हर साल। लेकिन आप लोग टेंशन फ्री रहिए, मैं चैप्टर भी पढ़ाऊंगी और mirza_mohammad_rafi_sauda के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को भी समझेंगे। तो चलिए सबसे पहले इनके बारे में समझते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चारों तरफ शेयर कर दे फटाफट, और स्टेटस वगैरह लगा दे, और वीडियो को अभी के अभी स्टार्टिंग में ही लाइक कर दे, क्योंकि मैं पढ़ाना स्टार्ट करूँगी तो उसी की दुनिया में आप लोग खो जाएंगे, तो हो सकता है कि आप लोग भूल जाएँ। ठीक है, और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। ठीक है, थोड़ा बोर्ड पर धुंधला हो सकता है आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा, 480 पिक्सल नहीं तो 720 पिक्सल में कर कर देखिएगा। अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा फास्ट बोल रही हूँ तो आप लोग स्पीड कम भी कर सकते हैं, अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं बहुत स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग फास्ट भी कर सकते हैं। यूट्यूब ने सभी फीचर्स दिया है, वीडियो के कोने में 3 डॉट आता है, क्लिक करके स्पीड बढ़ा घटा सकते हैं और जूम भी कर सकते हैं। आप लोग धुंधला दिख रहा हो तो क्वालिटी बढ़ा लीजिए और जूम करके जो भी बोर्ड पर लिखा हुआ देखना चाहते हैं देख सकते हैं। बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है, आवाज़ें आ रही है, उसको इग्नोर करना है, आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। ठीक है, चलिए समझते हैं। mirza_mohammad_rafi_sauda जो है ना, इनका नाम है मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी, याद रखिएगा, mirza_mohammad_rafi_sauda का नाम है मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी, लेकिन इनका तखल्लुस है सौदा। तो इनका नाम और इनका तखल्लुस दोनों मिलाकर mirza_mohammad_rafi_sauda के नाम से ये मशहूर हो गए, लेकिन इनका नाम सिर्फ मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी है, तखल्लुस सौदा है, यानी कि शेर और शायरी के लास्ट लाइन में ये सौदा नाम यूज़ करते हैं। ठीक है, इनकी पैदाइश जो है यानी कि जन्म 1713 ईस्वी को हुई थी, और mirza_mohammad_rafi_sauda जो है पहले फ़ारसी में शायरी किए थे। ठीक है, और फिर उर्दू में शेर कहना शुरू कर दिए। पहले फ़ारसी में शेर कहना स्टार्ट किए थे, फ़ारसी में शायरी किए, और फिर बाद में उर्दू में भी ये शेर कहना शुरू कर दिए, यानी कि शायरी करना स्टार्ट कर दिए। फ़ारसी में जब ये शायरी कर रहे थे तो उस वक्त मशवरे लेते थे सिराजुद्दीन अली खां आरजू से। याद रखिएगा, mirza_mohammad_rafi_sauda स्टार्टिंग में जब फ़ारसी में शायरी करते थे यानी कि शेर कहते थे तो किससे मशवरे लिया करते थे? तो सिराजुद्दीन अली खां आरजू। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है, या फिर आप यूँ कह सकते हैं कि सिराजुद्दीन अली खां आरजू जो है ना, ये फ़ारसी के उस्ताद हैं mirza_mohammad_rafi_sauda के। क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है, मैं आपको बता भी दे रही हूँ किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन पूछता है कि mirza_mohammad_rafi_sauda के फ़ारसी के उस्ताद कौन थे, यानी कि फ़ारसी के टीचर जिससे ये मशवरे लिया करते थे, तो वो थे सिराजुद्दीन अली खां आरजू। ऑप्शन में सिर्फ अली खां आरजू दिया रहता है तो उसको टिक कर दीजिएगा, सिराज पूरा नाम नहीं देगा, अली खां आरजू दिया रहेगा, उसको धीरे से टिक कर देना है। अब देखिए, जब ये उर्दू में शायरी करना स्टार्ट कर दिए तो उर्दू में ये मशवर-, मशवरे लिया करते थे शाह हातिम से। तो क्वेश्चन पूछता है कि mirza_mohammad_rafi_sauda उर्दू शायरी में किससे मशवरे लिया करते थे, या फिर उर्दू शायरी के उस्ताद कौन हैं mirza_mohammad_rafi_sauda के, तो ऑप्शन में दिया रहेगा शाह हातिम, इसको धीरे से टिक कर देना है। I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब देखिए, गज़ल के अलावा qasidah और हजवियात में मशहूर हुए थे mirza_mohammad_rafi_sauda। सिर्फ देखिए, ये गज़ल भी लिखा करते थे, गज़ल में तो ये मशहूर थे, गज़ल के अलावा ये qasidah और हजवियात में मशहूर हुए। qasidah जैसा कि मैं आप लोगों को बताई ये लिखते थे और qasidah के फील्ड में ही मतलब बहुत ही ज़्यादा मशहूर हुए थे, और यहाँ तक कि गज़ल में भी काफ़ी मशहूर थे, मशहूर और मकबूल थे। तो आप यूँ कह सकते हैं कि ये गज़ल भी लिखे थे, qasidah भी लिखे थे, हजवियात, रुबाइयात, मसनवियात, हर एक सिन्फ में तबा आजमाई किए थे। ठीक है, यहाँ तक I hope समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। qasidah का बादशाह कहा जाता है। क्वेश्चन पूछेगा कि किसे कसीदे का बादशाह कहा जाता है, ऑप्शन में दिया रहेगा mirza_mohammad_rafi_sauda, टिक कर दीजिएगा। कसीदे का बादशाह किसको कहते हैं? mirza_mohammad_rafi_sauda को। qasidah निगारी का नक्काश अव्वल किसे कहते हैं? mirza_mohammad_rafi_sauda को ही, याद रखिएगा। कसीदे का बादशाह, qasidah निगारी का नक्काश अव्वल किसको कहा जाता है? mirza_mohammad_rafi_sauda। आसान है, ठीक है। qasidah निगारी का नक्काश अव्वल mirza_mohammad_rafi_sauda को ही कहा जाता है। ये दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन पूछा जा चुका है बहुत बार। तकरीबन 300 कसीदे लिखे थे mirza_mohammad_rafi_sauda, लेकिन इन सभी कसीदों में जो सबसे ज़्यादा मशहूर हजविया qasidah जो था वो था tazhik e rozgar। मतलब जो सबसे ज़्यादा फेमस हुआ qasidah वो tazhik e rozgar ही था, जो कि आज के इस वीडियो में आप लोगों को पढ़ना है। फ़ारसी में इन्होंने एक रिसाला भी स्टार्ट किया, रिसाला यानी कि पत्रिका आप बोल सकते हैं। तो mirza_mohammad_rafi_sauda द्वारा स्टार्ट किया गया फ़ारसी में रिसाला यानी कि पत्रिका का नाम था अबरतुल गाफिलीन। ये क्वेश्चन एक दो बार पूछा गया है तो याद रखिएगा, हो सकता है कि आप लोग के एग्जाम में पूछ दे। ठीक है, qasidah के अज्जाए तरकीबी भी पूछ देता है। qasidah के अज्जाए तरकीबी का मतलब क्या? qasidah में जो चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है उसको कहते हैं अज्जाए तरकीबी। मतलब अगर वो चीज़ qasidah में ना रहे तो उसको qasidah नहीं कहा जा सकता है, ठीक है। तो qasidah के पांच अज्जाए तरकीबी होते हैं। पहला है तशबीब, ठीक है, दूसरा है गुरेज़, याद रखिएगा, दूसरा है गुरेज़, पहला क्या है तशबीब, तीसरा है मदह, चौथा है तलब और पांचवा है दुआ। ये पांच चीज़ें जो है ना qasidah में होनी चाहिए, तभी उसको qasidah कहा जाएगा। तो कभी-कभी आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है सब्जेक्टिव में कि qasidah के अज्जाए तरकीबी क्या है, पांचों आप लोगों को बताना होगा। नहीं तो अगर ऑब्जेक्टिव में पूछेगा कि qasidah के अज्जाए तरकीबी क्या है तो इन पांच में से कोई एक दे देगा, आप लोगों को टिक कर देना है। तशबीब देगा ऑप्शन में, नहीं तो गुरेज देगा, नहीं तो मदद देगा, नहीं तो तलब देगा, नहीं तो दुआ देगा, जो भी दे आप लोग को सही आंसर टिक करना है। लास्ट में mirza_mohammad Rafi Sauda का इंतकाल हो गया था सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी को लखनऊ में, सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में हुआ था लखनऊ में, और दफन इनको किया गया आगा इमाम बाकिर के इमाम बाड़े में। ये हो गया mirza_mohammad Rafi Sauda के बारे में, इतना ही डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया था, बस हो गया ख़त्म। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा एक्स्ट्रा की पॉइंट मैं लिख दी हूँ, समझिए कि ये तब क्वेश्चन पूछा जाएगा जब बिहार बोर्ड बहुत ज़्यादा गुस्से में होगा, तब इतना गहराई में जाकर बहुत कम ही पूछा जाता है, लेकिन मैं लिख दी हूँ ताकि क्वेश्चन पूछे भी तो आप लोग छोड़ कर ना आए। देखिए अठारहवीं सदी के मशहूर qasidah निगार थे mirza_mohammad Rafi Sauda। पूछ सकता है कि अठारहवीं, अठारहवीं, ठीक है, अठारहवीं सदी, सदी किसे कहते हैं आप लोग बताइए कमेंट में, क्योंकि बहुत बार मैं बताई हूँ, ठीक है। तो अठारहवीं सदी के मशहूर qasidah निगार कौन हुए? mirza_mohammad Rafi Sauda थे। क्वेश्चन पूछेगा कि अठारहवीं सदी के मशहूर qasidah निगार कौन थे, ऑप्शन में दिया रहेगा mirza_mohammad Rafi Sauda। अगर ये नहीं पूछेगा तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि उन्नीसवीं सदी के मशहूर qasidah निगार कौन थे, तो ऑप्शन में दिया रहेगा शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़, इसको टिक कर देना है। और उन्नीसवीं सदी के आखिर में जो qasidah निगार मशहूर हुए वो थे मोहसिन काकोरी। मतलब इनका मकबूलियत चारों तरफ होने लगा, मतलब इनकी जो qasidah निगारी है ना चारों तरफ फैलने लगी धीरे धीरे, अब ये फेमस होने लगे उन्नीसवीं सदी के आखिर में। मोहसिन काकोरी दिया रहेगा ऑप्शन में, टिक कर दीजिएगा अगर क्वेश्चन पूछे तो। तो ये हर एक डिटेल्स में आप लोगों को बता दी जो कि आप लोगों के बुक में दिया गया था। अब जो tazhik e rozgar जो है इस qasidah को चलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ। जैसा कि मैं बताई कि qasidah इस ये जो qasidah है इसमें इसमें क्या की गई है, बुराई की गई है, मजाक उड़ाया गया है किसकी, तो मुग़ल सल्तनत की, यानी कि मुग़ल वंश की। देखिए ज़ाहिरी तौर पर मजाक नहीं उड़ाया गया है, जबकि ज़रिया एक घोड़े का ज़रिया बनाकर मजाक उड़ाया गया है, ठीक है। तज़हीक का मतलब होता है मजाक उड़ाना, ठीक है, रुसवा करना, बदनाम करना। और रोज़गार तो आप लोग समझते ही हैं, पेशा, बिजनेस, ठीक है, कारोबार, व्यवसाय वगैरह जो भी हो, रोज़गार मतलब पेशा, बिजनेस। तो इसमें बिजनेस यानी कि रोज़गार का मजाक उड़ाया गया है। किसके बिजनेस का, किसके रोज़गार का, तो मुग़ल वंश के रोज़गार का। डायरेक्ट ये नहीं कहा गया है, डायरेक्ट मुग़ल वंश को नहीं मतलब एक होता है ज़ाहिरी तौर पर मजाक उड़ाना, ज़ाहिरी तौर पर रुसवा करना, एक होता है कटाक्ष करना, ठीक है, मतलब कि डायरेक्ट नहीं, प्रत्यक्ष नहीं, अप्रत्यक्ष रूप से मजाक उड़ाया गया है, ठीक है, डायरेक्ट बोल कर नहीं बल्कि एक घोड़े का जरिया बनाकर मुग़ल वंश का मजाक उड़ाया गया है। मुग़ल वंश आप लोग तो जानते होंगे, मुग़ल वंश के संस्थापक कौन थे? बाबर, यानी कि बाबर सबसे पहला मुग़ल था जो कि भारत पर आकर राज किया था। बाबर आया और मुग़ल वंश स्थापित कर दिया, यानी कि भारत पर राज किया, और उसके बाद से बाबर के बाद उसका बेटा हुमायूं, हुमायूं के बेटे बाद उसका बेटा आया अकबर, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के शासनकाल में ही सबसे तगड़ा शासन चला था मुग़ल सल्तनत का, आप समझिए कि सबसे मजबूत शासनकाल चला था मुग़ल सल्तनत का तो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के शासनकाल में ही चला था, ठीक है। उसके बाद से धीरे धीरे कमज़ोर होते चला गया मुग़ल सल्तनत। अकबर के बाद उसका बेटा आया सलीम जहांगीर, फिर उसके बाद उसका बेटा शाहजहाँ, शाहजहाँ के बाद औरंगजेब। इस तरह धीरे धीरे जो है ना मुग़ल सल्तनत कमज़ोर होता चला गया। और जो अंतिम मुग़ल शासक था, आखिरी मुग़ल शासक, वो था बहादुर बहादुर शाह ज़फ़र। याद रखिएगा, अंतिम मुग़ल शासक कौन थे? तो वो थे बहादुर शाह ज़फ़र, जो कि अंतिम मुग़ल शासक के साथ साथ एक उर्दू के बहुत बड़े जाने माने शायर भी थे। जी हाँ, और इनको एक छोटा मोटा शायर समझने की गलती आप लोग नहीं कीजिएगा, बहुत बड़े शायर थे। सोचिए, जब बहादुर शाह ज़फ़र को अंग्रेज़ गिरफ्तार करने के लिए आए थे ना, देखिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ ना कि जैसे जैसे अंग्रेज़ अपना पैर पसार रहे थे भारत पर, वैसे वैसे मुग़ल सल्तनत कमज़ोर होते जा रहा था, ठीक है। और जब अंग्रेज़ भारत पर पूरी तरीके से पैर पसार लिए थे, मतलब पूरी तरीके से कब्जा कर लिए थे, राज करने लगे थे, तब तक मुग़ल सल्तनत ख़त्म हो चुका था, मुग़ल वंश ख़त्म हो चुका था, ठीक है। तो अंतिम मुग़ल शासक थे बहादुर शाह ज़फ़र, उसके बाद से तो मुग़ल वंश ख़त्म ही हो गया। तो समझिए कि उस वक्त तक जो अंग्रेज़ थे पूरी तरीके से पैर पसार लिए थे। अंग्रेज़ आया था, एक अंग्रेज़ आया था बहादुर शाह ज़फ़र को गिरफ़्तार करने के लिए, तो वो जानता था कि हाँ बहादुर शाह ज़फ़र शायरी करते हैं, मतलब वो भी शेर पढ़ते हैं। तो जब आया अंग्रेज़ गिरफ़्तार करने के लिए बहादुर शाह ज़फ़र को, तो वो भी शायरी के अंदाज़ में आकर कहा। बहादुर शाह ज़फ़र जो है ना अपने कमरे में थे, अपने बच्चों के साथ छुपे हुए थे। तो आया अंग्रेज़ और शायरी के अंदाज़ में कहा कि दम दमे में दम नहीं है, खैर मांगो जान की, ए ज़फ़र ठंडी हुई अब तेग हिंदुस्तान की। अब ये सुनकर जो है ना बहादुर शाह ज़फ़र से रहा नहीं गया, क्योंकि यहाँ पर हिंदुस्तान की बेइज्जती और बहादुर शाह ज़फ़र चुप रहे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। उनसे रहा नहीं गया और वो भी बोल पड़े। करारा जवाब देते हुए शायरी के अंदाज में बहादुर शाह ज़फ़र बोले कि गाज़ियों में बू रहेगी जब तलक ईमान की, गाज़ियों में बू रहेगी जब तलक ईमान की, तख्त लंदन तक चलेगी तेग हिंदुस्तान की। सोचिए, ये जो शेर है ना बहादुर शाह ज़फ़र द्वारा कहा गया था।
और वो भले ही बहादुर शाह ज़फ़र को अंग्रेज़ गिरफ़्तार कर लिया, तो देखिए, और उसके बाद से गिरफ़्तार हो जाने के बाद चार साल तो अपने जिस शहर में ही रहते थे, शहर को उनको छोड़कर जाना पड़ा। इतना ज़्यादा अंग्रेज़ जो है ना फंसा दिए थे मुग़ल वंश को, जैसे कि मुग़ल शासनकाल अंतिम ये थे बहादुर शाह, मतलब बहादुर शाह ज़फ़र को चारों तरफ से फंसा दिए थे अंग्रेज़। देखिए, बहादुर शाह ज़फ़र के जो दादा थे शाह आलम सानी, उनका ग़ुलाम ही जो है उनके ख़िलाफ़ हो गया था। उनका ग़ुलामी जो है ना उनके दोनों आँख को जिंदे में ही दोनों आँख को खंजर से निकाल कर अंधा कर दिया था। और ये दर्दनाक घटना जो है ना बहादुर शाह ज़फ़र खुद अपनी आँखों से देखे थे, अपने दादा की दर्दनाक घटना, ठीक है। उसके बाद से बहादुर शाह ज़फ़र के जब वालिद पिताजी बने बादशाह, तो उस वक्त तक तो बहा-, मतलब बहादुर शाह ज़फ़र के पिताजी अंग्रेज़ों का मतलब ग़ुलाम बन चुके थे, वज़ीफ़ा ख्वार हो चुके थे, मतलब कि अंग्रेज़ पूरे तरीके से पैर पसार लिए थे। और जब तक बहादुर शाह ज़फ़र बादशाह बने तब तक तो ये खुद बासठ साल की उम्र के हो गए थे। अब बासठ साल में अपने शरीर को संभाले कि मुग़ल सल्तनत को संभाले, जैसा भी हुआ, मतलब जो कुछ भी हुआ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति और अठारह, अठारह सौ अंठावन में बहादुर शाह ज़फ़र को अंग्रेज़ फंसा दिया, ठीक है। उसके बाद से बेचारे बहादुर शाह ज़फ़र को अपने शहर को ही छोड़कर जाना पड़ा, रंगून चले गए थे, चार साल तक वहीं पर रहे और अठारह सौ बासठ में बहादुर शाह ज़फ़र की मौत हो गई, ठीक है। और बहादुर शाह ज़फ़र के चारों बेटों को भी, मतलब जितने भी बेटे थे, मुझको याद नहीं आ रहा है कितने बेटे थे, लेकिन हाँ जितने भी बेटे थे अंग्रेज़ों ने मार दिया है, मुग़ल वंश ही समाप्त कर दिया अंग्रेज़ों ने, सोचिए। और बहादुर शाह ज़फ़र की ही एक शेर है कि कितना है बदनसीब ज़फ़र दफन के लिए, कितना है बदनसीब ज़फ़र दफन के लिए, दो गज़ ज़मीन भी ना मिल सकी कुएँ यार में। यानी कि बहादुर शाह ज़फ़र को दो गज़ ज़मीन भी दफन के लिए नहीं मिल पाया था अपने ही शहर में, अपने ही यार की गली में, जिस शहर में ये पैदा हुए थे उसी शहर में इनको दो गज़ ज़मीन नहीं मिल पाया था दफन के लिए, मतलब इनको दफन भी होना पड़ा तो दूसरे शहर में, सोचिए। तो इसी पर ये एक शेर लिखे थे, ठीक है। तो ये सारी कहानी थी। जो भी हो, अगर आप लोग इस कसीदे को पढ़ेंगे ना तो समझ में नहीं आएगा कि हाँ मुग़ल सल्तनत की बुराई की गई है, पढ़ने से समझ में नहीं आएगा, ये घोड़े को ज़रिया बनाकर बुराई की गई है ना। अ-, अगर आप लोगों के पास बुक होगा तो पढ़िएगा, मैं बिना पढ़े ही डायरेक्ट अपनी ज़ुबान से ही तशरीह कर दे रही हूँ। देखिए इसमें बताया गया है कि वो लोग जो पहले बहुत ही ज़्यादा रईस थे, यानी कि धनी मनी थे, उनके तवेले में, तवेले कहते हैं जहाँ पर घोड़ा को रखा जाता है, तो उनके तवेले में इराकी व अरबी घोड़ा रहा करते थे। वो लोग बहुत ज़्यादा धनी मनी थे। आज उनके लिए एक ऐसा समय आ गया, एक ऐसी घड़ी आ गई है कि उनके पास से सब कुछ ख़त्म हो चुका है। अब वो एक गरीब लाचार हो गए हैं, ठीक है, गरीब बन चुके हैं। अब उनके पास इतने पैसे भी नहीं रहे कि खुद अपने चप्पल और जूते को सिलवा सकें, ठीक है। अब वो चप्पल और जूते भी सिलवाते हैं तो उधार सिलवाते हैं, और मतलब गरीबी का एक कारण बताया गया है इस qasidah में, गरीबी की एक वजह बताई गई है, वो है कंजूसी। और उसी पर ही एक कहानी भी बताई गई है इस qasidah में, आप लोग पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। इस qasidah में बताया गया है कि एक कंजूस आदमी था। mirza_mohammad_rafi_sauda बता रहे हैं कि एक कंजूस आदमी था जो मेरे पड़ोस में ही रहता था। मैं उसका नाम नहीं लूँगा क्योंकि वो इतना कंजूस था ना, इतना मतलब घटिया किस्म का आदमी, मतलब कंजूसी का हद पार कर गया था, बेशर्मी का हद पार कर गया था, बहुत ही ज़्यादा कंजूस। अगर मैं उसका नाम भी लूँगा तो जो उसका नाम लेता था ना, वो खुद कंजूस कहा जाता था, वो खुद बेशर्म कहा जाता था। तो इसीलिए मैं उसका नाम नहीं लूँगा। mirza_mohammad_rafi_sauda इस qasidah में बता रहे हैं कि वो जो आदमी था वो बहुत ज़्यादा कंजूस था और वो सौ रुपये का घोड़ा, घोड़ा खरीद कर लाया था। कितने रुपये का? सौ रुपये का घोड़ा खरीद कर लाया था, ठीक है। और वो जो सौ रुपये का घोड़ा था, इतना मतलब उसमें से ताकत का नाम ही छोड़िए, बेताकती का ये कहाँ तक इजहार करे, मतलब उसके अंदर तो ताकत थी ही नहीं, हाथ पैर सब, सब चीज़ से वो लाचार हो गया था घोड़ा। सोचिए, घोड़ा, घोड़ा का ज़रिया बनाया गया और क्या बताया जा रहा है, घोड़ा पूरी तरीके से लाचार हो गया था, उसके अंदर ताकत नहीं थी। इससे ये इशारा किया जा रहा है कि मुग़ल वंश इतना लाचार हो गया था कि वो उठने के लायक नहीं था, उसके पास ताकत नहीं थी। तो वही बताया जा रहा है कि घोड़ा इतना लाचार हो गया था कि उसके अंदर क़ुव्वत नहीं थी, ताकत नहीं कि वो उठ सके, चलने, चलना तो दूर, वो खड़ा भी नहीं हो पाता था। अगर एक बार मतलब कितना भी उठना चाहे, मतलब एक बार वो बैठ जाता था ना, तो जब तक मौत ना उठा ले तब तक वो नहीं उठता था। बहुत ही मतलब पूरी तरीके से वो कमज़ोर हो गया था, बहुत ही। उसके शरीर पर जो है ना मक्खियाँ कीड़े मकोड़े भिनभिनाया करते थे, बहुत ही लाचार, ठीक है। और एक बार हुआ ये कि उस घोड़े को, घोड़े के पास गए थे mirza_mohammad_rafi_sauda, जाकर मतलब बोले कि आप हमारे, आप अपना घोड़ा दे दीजिए, हमको सैर करना है। तो वो जो है जिसका घोड़ा था कंजूस आदमी, वो बोला कि देखिए ऐसे हज़ार घोड़े आप पर कुर्बान, लेकिन इस घोड़े को मत लेकर जाइए, क्योंकि इसमें है क्या, ये एक बार मतलब अगर बैठ गया ना तो जब तक मौत ना उठा ले तब तक नहीं उठ सकता, इसके अंदर तो ताकत है ही नहीं, बेताकती का मैं कहाँ तक इजहार करूँ, ठीक है। अगर रास्ते में वो कंजूस आदमी अपने घोड़े को लेकर जाता था ना, तो जो कसाई थे वो मुंह ताकते थे और कहते थे कि क्या कर रहे हैं, दे दीजिए अब हमको, मतलब कि दे दीजिए अब क्या करेंगे, बेचारा घोड़ा लाचार हो गया है पूरी तरीके से। एक बार की बात है, इसमें बताया जा रहा है कि उसी घोड़े को दूल्हा जो है ना ब्याहने के लिए मतलब उस घोड़े पर सवार होकर जा रहा था। लड़की के घर वाले इंतज़ार कर रहे थे कि हाँ अब दूल्हा आएंगे, ठीक है। दूल्हा उसी घोड़े पर सवार हुआ था और ब्याहने के लिए यानी कि शादी करने के लिए लड़की वाले के घर जा रहा था।
जब उस घोड़े पर दूल्हा सवार हुआ ना, और जब तक वो लड़की वाले के घर पहुंचा तब तक बेचारी लड़की बूढ़ी हो चुकी थी। सोचिए कितना धीरे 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 वो घोड़ा लेकर गया था दूल्हा को। वही बात इसमें बताया गया है। इसी तरह मतलब कि आप लोग को तो समझ में आ गया होगा कि डायरेक्ट मुग़ल वंश का मजाक नहीं उड़ाया गया है, अप्रत्यक्ष रूप से यानी कि घोड़े का जरिया बनाकर मजाक उड़ाया गया है। उसी तरह मुग़ल वंश भी हो गया था, कहीं का भी नहीं रहा था, चारों तरफ से लाचार हो गया था मुग़ल वंश। जिस तरह ये घोड़ा मतलब उसके अंदर ताकत थी ही नहीं, ठीक है, एक बार बैठ जाता तो मौत जब तक ना उठा ले तब तक नहीं उठता था, बहुत ज़्यादा कमज़ोर, मक्खियाँ भिन भिनाने लगे, कीड़े मकोड़े भिन भिनाने लगे थे। उसी तरह जो है ना मुग़ल वंश का हाल हो गया था उस वक्त, पूरी तरीके से लाचार हो गया था और अंत में मुग़ल वंश समाप्त हो गया, ख़त्म हो गया। तो ये थी, और कोई बात नहीं है। यहीं पर हो जाता है आप लोगों का पूर्ण रूप से चैप्टर नंबर 38 tazhik e rozgar नाम का चैप्टर कंप्लीट। I hope आप लोगों को हर एक एक पॉइंट समझ में आया होगा। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।